असलाम अरेकुम स्टूदेंट्स इस लेक्चर नुबर 16 बियोलोजी नाइन्थ बियोलोजी लेसन नुबर 3 डाइवर्स्टी इन लिविंग और्गिनिजम्स इन दिस लेक्चर वी विल डिसकस अबाउट नॉमन क्लेचर तो बेटा यह हमारा लेक्चर नुबर 16 है नाइन्थ बियोलोजी में लेसन नुबर 3 हम बिसकस कर रहे है डाइवर्स्टी इन लिविंग और्गिनिजम्स और बेटा ओज हमारा टॉबिक है नॉमन क्लेचर नॉमन क्लेचर का मतलब क्या है नेमिंग सिस्टम हमने पहले लेक्चर में कहा था 20 मिलियन स्पीशीज या 20 लैग स्पी इस इस सिस्टम फोर गिविंग नेम तो डिफरेंट लिविंग और्गिनिजम्स ये वो सिस्टम होता है जिसमें हम डिफरेंट लिविंग और्गिनिजम्स को नॉम देखते हैं उसके बाद बेटा हमने बोला कि अब हमें ऐसा सिस्टम बनाना है जिसमें हम लिविंग BINOMIAL NOMON CLATURE आया वजूद में BINOMIAL BINOMIAL means to name Two name system, ठीक है? Two name system of naming जब हम एक organism के डो नाम देंगे जब हम एक organism को दो नाम देंगे पहला नाम ये किस स्पीशी से बिलंग करता है? वो नाम दूसरा नाम ये किर जीनस में आता है? वो नाम ठीके बिटा उसी को हम बोलते है binomial normal creature it is a formal system of naming species ये बिटा formal system है जिसे हम species को नाम देते है of living organisms by giving each a name composed of two parts हर किसी को जो हम नाम देते है उस पे दो parts होते है the first part of the name the generic name जो नाम का पहला part होता है उसको हम बोलते है generic name मतलब ये की जीनस से बिलॉंग करता है identifies the genus to which the species belong जो क्या identify करता है एक species की जीनस से बिलॉंग करता है while the second part of the second part the specific or specific epithet identifies the species दूसरा नाम होता है specific name ये किस particular species से बिलॉंग करता है उसी को हम बोलते है specific name within the genus एक जीनस के अंदर for example humans belongs to a genus homo हमें मौलुम है सारे human beings एक जीनस में आते है उसको हम क्या बोलते है homo and within this genus to the species sapiens और इसी जीनस में कौन से इसी जीनस के अंदर homo genus के अंदर कौन से species आते है sapiens that is with a homo sapiens the formal introduction of this system of naming species is credited to coral lininus इसको भी बेटा सबसे पहने इंट्रोडूस किया coral lininus ने in his work species plantrum in 1753 का बेटा 1753 में मतलब बेटा nomon culture क्या है बेटा ये भी एक हिसा है टेक्जोनॉमी का जिसमें हम अलग-अलग living organisms को नाम देते हैं ठीक है बेटा ताकि उनको हम identify कर सके उसके बाद इन्होंने बोला binomial nomon culture मतलब हम एक living organism को दो नाम देंगे उसको identify करने के लिए दो नाम देंगे एक नाम वो होगा कि वो किस species से belong करता है दूसरा नाम वो होगा वो किस genus से belong करता है उसके बाद पहला नाम हमने दिया वो किस genus से है दूसरा नाम हमने दिया वो किस species से है ठीक है बेटा जैसे हम कहते हैं We are all human beings belong to a species sapiens and we all human beings belong to a genus homo that means homo sapiens ये है बेटा हमारा binomial nomenclature में नाम homo sapiens देखे बेटा तो हम कहते हैं इस system को लाने वाला था curl linienis 1753 में उसने अपनी एक book में species plantrum में इसका introduction दिया था तो कल हम further इसके बारे में और पढ़ेंगे Thank you बेटा Assalamualaikum students This is lecture number 17 of biology 9th biology lesson number 3 diversity in living organisms In this lecture we will further discuss about binomial nomenclature तो बेटा ये हमारा lecture number 17 है 9th biology lesson number 3 इसलिए हम discuss कर रहे हैं diversity in living organisms और आज का हमारा जो topic है वो है बेटा binomial nomenclature पिछले lecture में हमने discuss किया था कि binomial nomenclature को introduce किया था सबसे पहले किसने Carlos linensi ने और binomial nomenclature का मकसद क्या था एक organisms को दो नम देना species name and genus name ठीके बेटा तो हम कहते हैं आज की lesson में हम discuss करेंगे इसी के बारे में further कार्लोस linensi से पहले और एक बार्टनिस्ट थे जिसका नाम था Gasper Bohin इसने 1622 में ही इंट्रोडूस किया था बेटा अपनी बुक में पीनेस थेट्रा बार्टनिका और एक्सपोजर और प्लांट्स बहुत सारी नेम्स जैनेरिक नेम्स इसने इंट्रोडूस किये थे जिसको फिर लेटर एडाप्टि किया था किसने लिनेनस ने उसके बाद ही जो बेटा बाइनोमियल नोमन कलेचर था इसकी एप्लिकेशन इस्तिमाल की फिर किसने बेटा इसमें फिर इन्वालू हो गई बड़ी बड़ी औरगनिजेशन जनुने इसको फर्दर मोडिफाई किया और जनुने फिर सप्रेट रूल्स बनाए कैसे हम एक औरगनिजम को नाम देंगे दा अप्लिकेशन आप बाइनोमियल नोमन कलेचर इस नाव गवार्नेट बाइ इंटरनेशनली एग्रीर कोडस ऑफ रूल्स और वीच दटू मोस्ट इंपोर्टन इंटरनेशनल कोड़ ऑफ जोलोजिकल नोमन कलेचर फॉर एंड़नेशनल कोड़ फॉर नोमन कलेचर इसमें फिर बड़ी यह जो बड़े बड़े ओर्गनिजेशन है उन्होंने फिर रू इंटरनेशनल कोड़ फॉर बड़े नोमन कलेचर इंटरनेशनल कोड़ फॉर एलगई फंगई एंड एलगई फंगई एंड प्लंट्स ठीक है बटा इन यह इसमें इन्वालू हो गई और इन्होंने बेटा फिर रूल्स बनाना शुरू किया मतलब अब नोमन कलेचर की जब इसको इंट्रोडूस किया था पहले बाद किसने बेटा कार्लोस लिननसी ने उसके बाद हम कहते हैं देहर डिजाइनर सम रूल्स एंड अन बेस आप दीज रूल्स देनें टो एप पर्टिक्यूलर ऑर्गिनिजम और स्पीशीज बूर भी गिवन इन्होंने कुछ इन्होंने क्या बोला क्या मकसद था वो रूल्स बनाने का जो हम अलग अलग नाम देते हैं गलोबली एक स्पीशीज को अलग अलग नाम मिलता है हर एक सिटेट में एक पर्टिक्यूलर स्पीशीज का अलग अलग नाम होता है ये क्रेड करता है कन्फूजन हमें हम सभी एक species को एक ही नम से identify करने चाहिए अलग अलग नम उसे नहीं और इसी confusion को खतम करने के लिए इन्होंने क्या बोला each and every organism would have one scientific name हर किसी organism को एक ही scientific name होना चाहिए which would be used by everyone to identify an organism तो कि हर कोई organism उसको क्या करें बेटा identify करें जैसे सारे human beings को हम बोलते है sapiens और ये की genus में आते है homo means homo sapiens ठीके बेटा वही इनका भी मकसद था अब कौन कौन से rules इन्होंने दिये एक particular organism को identify करने के लिए वो rules हम बेटा अगले lecture में discuss करेंगे thank you बेटा